नमस्कार दोस्तों, मैं Pradeep life changing motivational video में आप लोगों का स्वागत है। आज आप लोगों के बीच एक छोटा सा टॉपिक, आप लोगों के बीच एक छोटा सा टॉपिक, आज का हमारा टॉपिक है जिम्मेदारी। जिम्मेदारी ले, लेना लाइफ में कितनी परम ज़रूरी है, कितना आवश्यक है। जब तक आप जिम्मेदारी नहीं लीजिएगा लाइफ में सफल नहीं हो पाएगा। इसलिए जितना बार आप लाइफ में जिम्मेदारी लीजिएगा उतनी बारी आपके पास कामयाबी होगा। आज जितने व्यक्ति सक्सेसफुल हैं उन्होंने जिम्मेदारी लेना लेना सीखा है और जिम्मेदारी लिया है। इसलिए जिम्मेदारी लेना बहुत ही ज़रूरी है। मैं आप लोगों के बीच जिम्मेदारी पे कुछ टॉपिक यानी एक कहानी के माध्यम से समझाना चाहता हूँ। एक ब्राउन नामक अभिनेता रहता है, वो बहुत ही रहस्यवादी रहता है। वो बड़े से सैनिकों के ग्रुप में संबोधित करते रहता है। वो जब भी अपना कहानियाँ ख़त्म करने वाला रहता है तो सैनिकों शोर मचाने लगता है और बोलता है, बोलिए कार्यक्रम को आगे बढ़ाने के लिए। उसी बीच में से एक लड़का बोलता है, कुछ गंदी कहानी भी तो सुनाइए। जैसे इस बात को भरी पंडाल में सुनता है, सब आदमी इतना सन्नाटा छा जाता है कि उस वक्त एक सुइया भी गिरता उस बीच में तो पता चल जाता। सब लोग उनके तरफ देखने लगते हैं। ब्राउन नामक जो अभिनेता रहते हैं, कुछ दूर कुछ देर तो ये भूल जाते हैं कि यहाँ पे लोग मनोरंजन करने के लिए आए हैं। उसे अपने बच्चे की तरह समझाता है और बोलता है, सुनो बच्चों, इस स्टेज पे मैं आज से नहीं हूँ, जब से मैं दस साल का था तभी से मैं इस स्टेज पे हूँ। मुझे गर्व है कि मैंने बहुत सारे अनेकों तरह के लोगों को कहानियाँ सुनाए हैं। मुझे गर्व है कि मुझे किसी को हंसाने के लिए आज तक गंदी कहानी नहीं सुनाना पड़ा है। मुझे भी बहुत सारे गंदी कहानी जो के याद है, लेकिन मैं अपना शुरू से कुछ नियम बना रखा हूँ जो मैं आप लोगों को नहीं चाहता हूँ सुनाने के लिए। मैं हर हमेशा चाहता हूँ कि मेरी माँ मुझसे सुनते हुए सुने। जैसे ये वाक्य ख़त्म होता है, ताली का इतना गड़गड़ाहट होने लगता है, थोपड़ी बजने लगती है, चिल्लाने लगते हैं लोग। कई मिनटों तक तो इतनी आवाज़ होती है कि कुछ सुनाई नहीं देते हैं। कहानी यहीं पे नहीं ख़त्म होता है, उस बीच में वो लड़का भी रहता है जो बोलता है, कुछ गंदी कुछ कहाँ कुछ जोक भी सुनाइए। वो एक ख़त्म होता है। ख़त्म होने के बाद वो लड़का अपने अभिभावकों के साथ एक चिट्ठी लिखता है और धन्यवाद विनम्रता के साथ और भेजता है। भेजने के बाद वो पढ़ता है, बोलता है, आपने जो मेरे बेटे के लिए लिखा उसके लिए शुक्रिया अदा करता हूँ। दिन रात मैं आपके लिए भगवान से प्रार्थना करता हूँ।
इसीलिए लाइफ में ज़िम्मेदारी लेना परम ही ज़रूरी है। जब तक आप ज़िम्मेदारी नहीं लीजिएगा, तब तक आप कामयाब नहीं हो पाएगा। जैसे ब्राउन नामक कविता ने कितने बड़े ज़िम्मेदारी ली, कितने बड़े सैनिकों को संबोधित कर रहा था। इसलिए ज़िम्मेदारी लेना परम ही ज़रूरी है, तभी आप लाइफ में सक्सेसफुल हो सकते हैं। इसीलिए ज़िम्मेदारी लेना ज़रूरी है। अगर यह वीडियो आपको अच्छा लगा तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को दबाना ना भूलिएगा। अगर यह वीडियो आपको अच्छा लगा तो अधिक से अधिक शेयर कीजिएगा ताकि और लोगों के पास पहुंच सके।